आप देख रहे हैं दी इंडियन निस और मैं हूँ प्राची तिवारी क्रिकेट ये कैसा खेल है जिसे आपके दिल की धड़कन कहना जरा भी गलत नहीं होगा हमारा ही देश क्यों कोई भी देश उठा के देख लो जो दीबानगी क्रिकेट को लेकर है वो हर जगहा लगभग एक ही जैसी है खेल तो बहुते रहे हैं मगर इस खेल का जनूर लोगों में सबसे जादा दिखता है क्रिकेटर्स के चौके छटके पर मर मिटते हैं उनके फैंस आज भले ही क्रिकेट अपने काईदों के लिए मशूर है लेकिन पहली बार जो मैच खेला गया था उसमें आज की तरह नियमों की बहुचार नहीं थी अब तो तकनीक भी खेल को डेबलब कर रही है और भी जादा लेकिन मेलबर्न में हुए पहले टेस्ट मैच में केवल और केवल खेल ही था जो खेला गया था चलो अगर आप भी इतने बड़े फैन हो क्रिकेट के तो जरा बताओ कि ये पहला क्रिकेट टेस्ट मैच कब खेला गया था अगर नहीं पता तो हमारा तो काम ही है आपको बताना तो ये जो cricket है ये कुछ साल पहले नहीं बलकि 142 साल पहले खेला गया था जिसमें England और Australia आमने सामने थे और उस वक्त इतना जबरदर्स रोमांच था जो आज भी याद किया जाता है तो जो पहला आधिकारिक टेस्ट मैच था वो 1519 मार्च 1877 को Melbourne Cricket Ground पर खेला गया था जिसमें Australia ने England को 45 रन से हराया था और England के Alfred Shaw को टेस्ट मैच के इतिहास में पहली गेंद डालने के लिए जाना जाता है वही Australia के Charles Bannerman ने पहली century लगाते हुए 100 पैसर टरंट बना कर खुब वाहवाही लूटी थी दिलचस्प बात ये है कि Bannerman मैच में आउट नहीं हुए थे बलकि वो घायल होकर आउट हुए थे वही Australia के ही Billy Mid Winter ने एक पारी में पाँच विकेट लिये थे पहले टेस्ट में ही England को Australia ने हरा दिया था पहला टेस्ट 15 मार्च से शुरू होकर 19 मार्च तक चला था इस मैच में Australia Toss जीतने के बाद से ही England पर हावी रहा था अब तो इस पीड क्रिकेट का जमाना आ गया है एक दिवसिया के बाद 2020 ने क्रिकेट के रुमांच को और भी जादा बढ़ा दिया है लेकिन टेस्ट क्रिकेट को आज भी क्रिकेट का मौलिक रूप माना जाता है और आज भी क्रिकेटर की असली परीक्षया जो होती है वो भारत के इस पहले मैच में सीके नाइडू कप्तान थे तो वही इंग्लेंट के कैप्टन डगलस जॉर्डाइन रहे थे आज भारत सहेत आस्ट्रेलिया, दक्षण अफ्रीका, इंग्लाइन, न्यूजिलेंड, जिंबाम्बे, वेस्ट इंडीज, पाकिस्तान, श्रीलंका, बा पता हैं ये वीडियो कैसा लगा आपको, ये भी हमें बताना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी जरूर दबाएं